अलो दोस्तो वेलकम बैक टी नी वीडियो उमीद करते हैं आप सब भी बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तो आपके सामने कडिवी है ब्रैंड न्यू केटियम ड्यूक 125 का नया कलर आप्शन प्लस नई बाइक नया कलर आप्शन तो नहीं औरेंज पहले से आता है बन दोस्तो यह नई बाइक E20 वाली है दोस्तो आज की स्विडियो को इस बाइक के बारे में डीटेल में बात करने वाले है क्या प्राइज आती क्या स्पेसिफिकेशन है क्या बजट में आप इस बाइक को खरी सकते है सारे चीज़ आपको मैं डीटेल से बताना बनाओ तो चली फिर आज के इस फिडियो को सुरू करते हैं कर चैनल पर पहले बार है तो अपनी सब्सक्राइब जरू कर लिजएगा सबसे पहले दोस्तो बात कर लेते इस बाइक के प्राइस के बारे में आपको क्लियर करना चाहूँआ दोस्तो यह बाइक आपको एक सुरूम प्राइस आरी अनलग बाग वन लेक वन लेक सेवेंटी एट टॉजन एक लग अटातर रजार रुपे गयास पास के आपके एक सुरूम प्राइस देखने को मिल दे है याने कि दोस्तो बाइक का जो प्राइस रवाई वो भी काफी जादा है यार वन टॉट्टी फाइब के साफ से मुझे थोड़ा जादा लगता है और मेरे साफ से दोस्तो वन टॉट्टी फाइफ के साफ से कंपनी को थोड़ा प्राइस का मुझे और थोड़े बहुत इसमें अपडेट भी लारा चींज जिससे आप से कंपनी का प्राइस ले रही है चली रिवी में आता है दोस्तों अब देखेंगे सबसे पहले इस बाइट में आपको मिल लट में LED जो डियरल लट आपको इस बाइट में देखने को मिलता जिसके बहुत ही अच्छा लगता है और company वो यह भी जो LED आपे दे देना चाहिए था तो एक थोड़ा सा मुझे minus point लगा अगर company यह LED दे दे दी वह आती यह और जदा बैतर हो सकती दो भाई मेरे साब से तो यह थोड़ा से मुझे minus point इस bike में लगा आप आगी bike बहुत अच्छी है no doubt बात करें फ्रंट सस्पेंशन के बारे में फ्रंट में आपको 43 mm के यह वेस्ट जियर है कि आपसे डाउन जो suspension आपको इस bike में देखने को मिलता है अई प्रंट में देखने को मिलता है यह दो कि single channel ABS है अगर बात करें ब्रेकिंग के बारे में प्रेकिंग के बारे में इस bike में दूस्ट आपको जो है जी ABS है जो कि single channel ABS है अगर बात करें plate size के बारे में तो front में दूसर इस bike में आपको 300 mm 300 mm के असपास की जो plate size है तो आपको bike में front में देखने को मल जाती है प्लस इस bike में आपको 4 piston जो caliper है वो भी दूस्तों आपको इस bike में देखने को मिलेगा 124.7 CC का liquid cool DUSC single cylinder जो engine है वो आपको इस bike में देखने को मल जाता है बात तेरे power and torque के बारे में दूस्तों इस bike maximum power में 14.5 का PS power generated करती है and 12 gas mask का जो netविट इंट और का दूस्तों आपको इस bike पे देखने को मिलेगा इस bike में आपको जो power and torque है दूस्तों भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है company ने काफ़ अच्छी power and torque इस bike में देए दूस्तों pulling system में इस bike में आपको liquid cool engine मिल जाता है bike में fuel system में आपको FI देखने को मिलेगा जिसे fuel injector भी कहता है इसको one number of cylinder में design किया गया है दूस्तों ये 6 gear के साथ में आती है 4 size 58 mm है stroke size 47.2 mm के आपको इस bike में देखने को मिल जाता है plus आप देख पार है आपको liquid cool engine है काफी बड़ा radiator size है दूस्तों company ने आपको ओफर किया हुआ है काफी बड़ा radiator size है और इसकी cooling performance बहुत जादा अच्छी है 125 bike Indian market में एक लौती ऐसी bike है जिसमें आपको liquid cool engine मेरेगा कोई और 125 bike नहीं आती जिसमें आपको liquid cool engine देखने को मिले तो ये चीज़ जो दूस्तों मुझे इस bike की काफी जाद जो अच्छी लगती है ये company ने जो इस bike में काफी चीज मेरे इस आपसे मेरी नजरों में अजी दी है चलिए बात कले इस bike के दोस्तों मालेश प्लस performance के बारे में दोस्तों ये bike minimum आपको लबग 45 45 के आपको अच्छी देखने को मल रही है आपको इस bike में मतलब performance के मामले में भी इस bike में आपको कमी देखने को नहीं वलती जो चीज प्रसनली मुझे भी बहुत ज़ाद आच्छी लगती है लिए हर प्रफाल आप देख पारे जो suspension है दोस्तों आपको मोलो सुक suspension देखने को मिलेगे काफी ची suspension इस bike में ओफर किये हुए कंपानी ने जो exhaust है दोस्तों अंडर बेली exhaust मिलता है काफी अचा sound करता है काफी बेसी sound है और आपको मज़ा भी आएगा कि भाई मैं कि sports सा एक मिन की bike चला रहा हूँ ठीक exhaust भी जो इस इस bike का जो है काफी अच्छा है आप देख पारे है मैं आपको विदम सामने से दिखा रहा हूँ ताकि आप अच्छी तरह की से देख पाए और समझ पाए कि कैसा इसका exhaust है इसमें आपको जो swing गाम मिलेंगे दोस्तों वो aluminium swing गाम मिलते हैं जो की काफी अच्छे है और रियर में इस bike में आपको 15060 के टायर से देखने को मिल जाएंगे रियर में इस bike में आपको 230 mm के असपास की डिक स्प्लेट है आपको रियर में देखने को मिलेगी display दोस्तों इस bike की बहुत जादा अच्छी है और performance भी आपको बहुत अच्छे निकाल कर देगी रियर में आप देख पार है जो tail light दोस्तों आपको या पे LED देखने को मिलेगा company ने काफ सेची जो tail light है इस bike में offer किया हुआ है प्लस आप देख सकते हैं जो grab rails है वह भी आपको बहुत अच्छे मिलेंगे seat में दोस्तों दो dual seat यहने के split seat मिलती है 1 and 2 part में seat है seat की जो form quality दोस्तों वह भी आपको इस bike में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी company ने काफी अच्छा दिया है यहाँ पर आपको A20 की bedging मिल जाती है पात कर लिए दोस्तों अब इस bike के speedometer के बारे में ठीक है speedometer के बारे में भी जान लेते हैं सबसे पहले आपको मैं key भी दिखा दूँगा कि की की आती है ठीक है सबसे पहले मैं key switch on कर लेता हूँ और आपको मैं feature दिखाता हूँ जिसमें आपको टेको मिटर मिल रहा है दोस्तों जिसे हम rp meter भी कहते हैं उसके बाद speedometer है इसके बाद trick meter है odometer है clock है ABS light है fuel gauge है service reminder है low oil indicator है प्लस low battery indicator भी आपको bike में मिलेगा जूस्वीचेश आपको इस वाद के देखने को मिलें कि इसके speedometer को गण्ट्रोल कर सकते है अन्य कि जो feature-wise आपको bike बहुत अच्छी देखने को मिले है company ने feature-wise भी दूस्वीच भी को आपको इस बाइक कोई कमी देखने को नहीं मिलती धी उल्यप्लस पाइंट किल सीज प्लस जो सेल्फ का स्वीच आपको बाइक में मल जाता है ठीक तो यह दोसो ब्रैंड न्यू केटेम ड्यूक 155 का डीटेल स्पेसिपिकेशन रिव्यू आई होब दूसो आपको वीडियो अच्छे लगी को अच्छे लेगी तो लाइक करना चैनल पर पहली बैरा तो स लैक्त्रेप को लेना मिलते है नेक्स वरो में लव्यू और जाहिन मदबाद रहा